नमस्कार दोस्तों, अमेरिका ने एक ऐसा अनोखा littoral जहाज बना लिया है जो पानी से आधा ऊपर उठकर आगे बढ़ता है, जिसकी स्पीड बहुत ज्यादा है और जो सबमरीन्स को भी डिस्ट्रॉय कर सकता है। साथ ही यह एयर डिफेंस को चकमा देने के लिए stealthy design का भी है। आखिर क्यों अमेरिका की Navy इन्हें ज्यादा से ज्यादा संख्या में अपने बेड़े में शामिल करना चाहती है और इनमें और क्या-क्या काबिलियत है, आइए जानते हैं इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दुनिया भर में अपना दबदबा किसी देश को बनाना हो तो उसे एक शक्तिशाली Navy चाहिए। Navy के मामले में अमेरिका का कोई जवाब नहीं है। 12 से भी ज्यादा aircraft carrier हैं जिनमें अधिकतर 1 लाख टन से भी ज्यादा वजनी है और जो 80 एयरक्राफ्ट को भी एक बार में ले जा सकते हैं। लेकिन aircraft carrier समुद्री किनारों के आसपास नहीं जा सकते हैं, वहां पर दुश्मन देश ने ताकतवर एंटीशिप मिसाइल्स लगा रखी होती हैं, एंटीशिप माइंस भी बिछा रखी होती हैं और दुश्मन तेज गति से चलने वाले छोटे जहाजों से एक सरप्राइज अटैक भी कर सकता है। किनारों के नजदीक की इस पेचीदा लड़ाई का तोड़ निकालने के लिए अमेरिका ने एक नए तरह के लड़ाकू जहाज का निर्माण किया है। एक ऐसा शानदार जहाज जिसकी समुद्र में गति बहुत तेज है और जो stealthy भी है, यानी कि यह दुश्मन के इलाकों में बिना लॉन्ग रेंज वाले रडार और सोनार सिस्टम के द्वारा डिटेक्ट हुए जा सकता है और अपने मिशन को अंजाम तक पहुंचाने के बाद बहुत तेज गति से वापस आ सकता है। यह ठीक उसी तरह का काम करता है जैसे F35 जैसे stealth fighter jet air force के लिए करते हैं। Littoral क्लास के ये जहाज खास तौर पर उथले पानी में बड़े जहाजों के लिए खतरा बन सकने वाली माइंस को समय रहते डिटेक्ट करके उन्हें वहां से हटा सकता है या डिसेबल कर सकता है। इनमें बेहतरीन A N oblique A Q S twenty A under water towed sonar system लगा है, जिससे ये हर तरह के अंडर वाटर माइंस को पहचान सकता है। इसका डिजाइन इतना खास है कि पानी के अंदर मौजूद दुश्मन की सबमरीन इसके असली आकार का अंदाजा नहीं लगा पाती है। इसमें अन्य जहाजों की तरह एक बड़ा हल ना होकर तीन छोटे हल होते हैं, जिससे यह सोनार तरंगों को सबमरीन तक जाने से रोक देते हैं। लेकिन इसके उलट इन littoral जहाजों में थेल्स 2087 टोड सोनार भी लगे होते हैं, जो आसानी से इन छुपी हुई सबमरीन्स का पता लगा लेते हैं और फिर टोरपीडो से इन्हें डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। Littoral ship की चौड़ाई भी सामान्य लड़ाकू जहाजों से ज्यादा होती है, जिससे ये ज्यादा पेलोड ले जा सकते हैं। एक की बजाय दो एम एच सिक्सटी हेलीकॉप्टर्स की लैंडिंग करवा सकते हैं। इनका स्टोरेज कंपार्टमेंट भी काफी बड़ा होता है और मॉड्यूलर डिजाइन होने के कारण Navy के छोटे सपोर्ट व्हीकल्स को भी छुपाकर ले जा सकता है।
Littoral जहाजों का जो हिस्सा पानी से ऊपर रहता है उसका डिजाइन भी बहुत सोच समझकर तैयार किया गया है। काफी हिस्सा पानी से उठा हुआ होता है, इससे वाटर रेजिस्टेंस कम होता है और littoral जहाज को काफी तेज स्पीड मिल जाती है। साथ ही इसका stealthy design हवा में उड़ रहे खोजी एयरक्राफ्ट की तरंगों को भी आसानी से चकमा दे सकता है। ये जहाज ना सिर्फ लड़ाकू हेलीकॉप्टर्स को ऑपरेट कर सकता है, साथ ही एम क्यू एट सी जैसे fire scout vertical take off and landing UAV को भी संभाल सकता है। littoral जहाजों को और ज्यादा खतरनाक व ताकतवर बनाने के लिए इनमें नई तरह की स्ट्राइक मिसाइल्स को भी इंटीग्रेट किया जा रहा है, जिनके दम पर यह जहाज दुश्मन के हर श्रेणी के जहाज को आसानी से नष्ट कर पाएगा। खास तौर पर एंटी सरफेस वॉरफेयर के लिए इन्हें 80 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड तक भी चलाया जा सकता है, जबकि अन्य दूसरे जहाज मात्र 35 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड ही हासिल कर सकते हैं। एक अकेला littoral जहाज इतने सारे तरह-तरह के ऑपरेशंस को अंजाम दे सकता है, जिनके लिए पहले कई अलग-अलग जहाज चाहिए होते थे। इसी कारण इन जहाजों की दुनिया भर में बहुत डिमांड है। ये Stealthy हैं, ये सबमरीन को निशाना बना सकते हैं, स्मगलिंग करने वाली छोटी और तेज बोट को भी आसानी से पकड़ सकते हैं, दुश्मन के एंटी एक्सेस एयर व वाटर डिफेंस को भी चकमा दे सकते हैं, समुद्र में बिछी माइंस को भी साफ कर सकते हैं, दूसरे Navy के जहाजों को एक्टिव सपोर्ट दे सकते हैं। इसी कारण अमेरिकी Navy 60 से ज्यादा ऐसे littoral जहाजों को अपने बेड़े में शामिल करने वाली है। ये मौजूदा समय के सबसे खास और सबसे एडवांस्ड मल्टी रोल Navy जहाज माने जाते हैं। ये जहाज एक बार में ही 3500 किलोमीटर की दूरी तय कर सकते हैं और 15 लोगों के क्रू के साथ 21 दिन तक के लिए जरूरी खाने पीने के सामान को साथ लेकर चलते हैं। इन्हीं जबरदस्त काबिलियतों के दम पर यह जहाज अगले 25 से 30 वर्ष तक अमेरिकी Navy के दबदबे को बढ़ाते रहेंगे। दुनिया भर के देश इस एडवांस्ड डिजाइन को कॉपी करने में लगे हुए हैं और चाइना जैसे देश जल्दी ही इसका तोड़ भी निकाल लेंगे। दोस्तों, आपकी राय में क्या भारत को भी अमेरिका से इसी तरह के एडवांस्ड जहाज खरीदने चाहिए या अपने मौजूदा ट्रेडिशनल डिजाइन वाले जहाजों पर ही निर्भर रहना चाहिए? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।